Hello and welcome friends to my YouTube channel. I am Arpit Khurana, an interior designer turned into a Youtuber. आज हम आपके लिए जो वीडियो लेके आए हैं इसके बारे में हमारे पास कई सवाल आए हैं। तो आज की जो ये वीडियो है ये रहने वाली है Cement board के बारे में। तो मैं पहले आपको बता दूं कि ये Cement board, जिसको आप Bison Board के नाम से भी आप जानते होंगे, मार्केट में आपने नाम सुना होगा कई बारी। ये बोर्ड 62% सीमेंट और 28% वुड को मिलाकर बनाया जाता है। मार्केट में ये आपको कई ब्रांड्स के नाम से मिलेगा, जैसे कि Visakha industries, Everest industries, NCL group. NCL group जो कि इस प्रोडक्ट का मार्केट लीडर है, उन्होंने बाइसन वर्के जो एक जर्मनी की कंपनी है उनके साथ कोलैबोरेट करके इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया था। इसीलिए आप इस प्रोडक्ट को Bison Board के नाम से जानते हैं। तो पहला सवाल है कि ये बोर्ड किस साइजेस में आता है और कितनी थिकनेसेस में आता है। तो बेसिकली ये बोर्ड आपको मोस्टली आठ बाय चार के साइज़ में मिल जाएगा और भी कंपनीज़ के अपने अपने साइजेस होते हैं, उस हिसाब से आप मार्केट में पता कर सकते हैं। थिकनेसेस इसकी पाँच एम एम से लेके पच्चीस एम एम तक आपको मिल सकती है। आठ एम एम, बारह एम एम, अठारह एम एम की थिकनेस तो हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। दूसरा सवाल ये है कि इसके फीचर्स क्या-क्या हैं, क्या फ़ायदे मिल सकते हैं हमारे को इससे। तो सबसे पहला फ़ायदा है कि ये वाटर रेजिस्टेंट है, पानी में डुबा के रख दो इतनी आसानी से ख़राब नहीं होता, जितना मर्जी पानी पड़े, एक्सटीरियर में यूज़ करो, इंटीरियर में यूज़ करो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है एज सच इसमें। दूसरा फ़ायदा कि ये फायर रेजिस्टेंट है, आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं इसको, ये टोटली फायर रेजिस्टेंट है। तीसरा फ़ायदा टर्माइट रेजिस्टेंट है, कहीं पे भी दीमक लगने का इसमें कोई चांस नहीं है। लोड बेयरिंग कैपेसिटी इसकी अच्छी होने के कारण आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। एज इसकी डेंसिटी 1250 से लेके 1300 केजी पर क्यूबिक मीटर होती है, तो आप इस पे आप कुछ भी टांग सकते हैं, कैसी भी जगह पे इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो तीसरा और मेन सवाल जो कि लोग हमसे पूछते हैं वो है कि इसके यूजेस क्या हैं। Bison Board मतलब लोगों को अभी भी नहीं पता है, तो मैं आपको बता दूं कि इसके यूजेस बहुत सारे हैं। आप इसको फॉल सीलिंग में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप पार्टीशन वॉल बना सकते हैं इससे, जिसकी जिप्सम के कंपैरेटिवली, ज़्यादातर हम जिप्सम के बनाते हैं, जिप्सम के कंपैरेटिवली इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है। आप इसको लिफ्ट की शाफ्ट में यूज़ कर सकते हैं और फसाड्स में यूज़ कर सकते हैं। फसाड में बहुत यूज़ हो रहा है। सबसे अच्छी बात जो है इसकी, आप इसके ऊपर पेंट कर सकते हैं, कैसा भी करा, प्रकार का पुट्टी खींचो, पेंट कर दो। सबसे मेन फ़ायदा इसका ये है कि आप इसको एज वॉल लाइनिंग भी यूज़ कर सकते हैं। जिस दीवार पे आपके डैम्पनेस आ गई है या सीलन आ गई है तो आप उस पर इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके ऊपर आप पेंट और पुट्टी खींचिए और आपका काम खत्म। आजकल मार्केट में प्री लैमिनेटेड Cement boards भी आने लग गए हैं, जिसको आप अपने किचन कैबिनेट्स में, अलमारी में या और भी कई फर्नीचर बनाने में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको लगाने के बाद आपकी दीमक की, पानी की, हर चीज़ की टेंशन ख़त्म हो जाती है। इसका जो एक नुकसान है, मैं आपको वो भी बता दूं कि क्या है। बेसिकली ये वेदर चेंज में अपने आकार को थोड़ा सा एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो वो हमारे को इंस्टॉलेशन के टाइम पे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है इस चीज़ का। कुछ बातें जिनका आपको ध्यान रखना है इसको इंस्टॉल करते हुए वो है, अगर तो आप इसको डायरेक्ट वॉल पे लगा रहे हैं तो आप डायरेक्ट स्क्रू कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द थिकनेस. आप थिकनेस देख लीजिए, उस हिसाब से आप स्क्रू चूज़ कीजिएगा और आप इसको डायरेक्ट स्क्रू कर सकते हैं दीवार के अंदर। बट इफ़ आप कहीं और यूज़ कर रहे हैं या पार्टीशन में यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए आपको एम एस फ्रेम या जी आई का एक फ्रेम तैयार करना होगा, उसके ऊपर आप इसको स्क्रू कर सकते हैं। बट एक और चीज़ जिसका आपको मेनली ध्यान रखना है वो ये है कि जब आप दो पैनल्स को लगाएं तो इनके बीच में एक गैप रख दें, एक सूत का या दो सूत का या ऑलमोस्ट दो तीन एम एम का गैप ज़रूर रखिएगा, सो that जब वेदर चेंज हो, ये एक्सपैंड या कॉन्ट्रैक्ट करे तो ये क्रैक ना करे या इसके ऊपर जो पेंट हुआ होगा वो क्रैक ना करे। तो ये एक बेसिक चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा इट्स गुड टू गो, आप कहीं पे भी इसको यूज़ कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Please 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 नीचे जाके सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दो। थोड़ी सी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ऐसी Videos बनाने के लिए और अच्छा लगता है कि आप लोगों को हम ये नॉलेज शेयर कर पा रहे हैं और आप लोग उसको लाइक भी कर रहे हैं। अगर कुछ गलत लग रहा है, कोई चीज़ आपको लग रही है कि और अच्छी हम कर सकते हैं, तो प्लीज़ कमेंट में हमारे को बताइए। हम एक एक कमेंट खुद से पढ़ते हैं और अपने आप को एवरी डे इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ जो कि अगर ये लगाने का प्लान कर रहे हैं तो उनके साथ आप शेयर कीजिए, सो that उनको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे। और थैंक यू सो मच, मिलते हैं एक नई वीडियो में। Bye bye.